हाई आज हम एक बहुत ही कॉमन समस्या के बारे बात करेंगे विचिस पेंफुल पीरियोड दैट मेंस महीना मासिक के समय पेट में दरद जब एक लड़की मैच्योर होती है तो यह डिसकमफर्ट या पेन बहुत कॉमन है और अक्सर मा दादी बताती है कि यह तो बड़े होने का एक तरीका है सबको होता है उसको सहलो आगे बढ़ो एक तरह से सही है लेकिन as a patient you must remember कि अगर यह दरद आपको स्कूल जाने से रोक रहा है कॉलेज जाने से रोक रहा है या बहुत दवायों की जरुवत है तो be smart understand कि इस problem है जिसमें uterus की जो lining होती है जिसको हम endometrium बोलते है uterus के बाहर भी ग्रो करती है और यह बहुत subtle way में या छोटे से तरीके से बनती है कोई blood test नहीं है बताने के लिए कि आपको endometriosis है यह एक smart patient चाहिए और एक smart doctor चाहिए इसको understand करने के लिए क्यों important है क्योंकि अगर यह हम early पकरें तो हम आपके life comfortable कर सकते हैं हम आपको ऐसी दवाईयों पर रख सकते हैं ताकि यह आगे चल के और progressive problem नपन जाए क्यों progressive problem से परेशान है क्योंकि अगर यह आगे बनके cyst बनते हैं आपकी pelvis mendations बनाते हैं तो आपका pain intractable हो जाएगा आप आगे जब शादी होगी तो आ incapacitating है इतना problem है कि आप रोज का काम नहीं कर सकते हैं see a gynecologist and make your life better by diagnosing and treating it.